नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर एक नए वीडियो के साथ मैं हूं जी जायसवाल। आप देख रहे हैं Target is possible. जितने भी सीएससी के माध्यम से आधार यूसीएल अपडेट सेंटर खोल के काम करने वाले ऑपरेटर सुपरवाइजर जो कि सीएससी से ही, जो कि एक CSC-VLE हैं, उन के लिए यहाँ पे आधार को लेकर बहुत ही बुरी खबर निकल के सामने आ रही है। दोस्तों आप लोगों को पता होगा इससे पहले आप लोगों से आधार का काम क्यों छीना गया था। कुछ ऐसे वीएलई थे जिन्होंने इतनी सारी गड़बड़ियां फैला दी थी कि मजबूरन UIDAI को सीएससी से और अदर प्राइवेट कंपनियों से आधार जैसे कार्य को वापस ले लिया गया था। लेकिन आज भी कुछ ऐसी मछलियां हैं जो पूरे तालाब को गंदा करने के पीछे लग गई हैं। तो आप लोग सावधानी बरतें और aadhaar ucl में सही से काम करें और किसी भी नियमों का उल्लंघन ना करें। इसी के संबंध में मैं आप लोगों को पूरी जानकारी देने वाला हूं। कहाँ का आधार सुपरवाइजर ऑपरेटर जो कि CSC-VLE था पकड़ा गया है और उसके संबंध में अखबारों में भी डिटेल आई हुई है। इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले ऐसे यूजर्स जिन्होंने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही साथ बेल आइकन को जरूर दबाएं। दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे देखेंगे मैंने एक ट्विटर हैंडल से इस डिटेल को निकाला है जहाँ पे बताया गया है आधार कार्ड के नाम पर हो रही है जमकर अवैध वसूली, सोशल डिस्टेंसिंग की उड़ाई जा रही है धज्जियां, प्रशासन मौन, तीन से चार सौ रुपये बेखौफ बेच रहे हैं फार्म। यहाँ पे देखेंगे ये मुंगराबाद शाहपुर जौनपुर का है, जहां बताया गया है शासन द्वारा जहां सभी कार्यों हेतु आधार कार्ड अनिवार्य कर दिया गया है, वहीं मुंगराबाद शाहपुर में आधार कार्ड बनाने वाले सेवा केंद्रों पर बेखौफ होकर आधार कार्ड बनाने के नाम पर धन उगाही किए जाने का मामला प्रकाश में आया है। मिली जानकारी के अनुसार निर्धारित फॉर्म के लिए ही तीन सौ से लेकर चार सौ रुपये केंद्र संचालकों द्वारा वसूला जा रहा है, जिसे लेकर लोगों में आक्रोश है। बताया जाता है कि मुंगराबाद शाहपुर नगर पालिका के निकट एक मछली वाले फर्म के नाम पर तीन से चार सौ रुपये तक की वसूली बेखौफ की जा रही है, जिसका विरोध करने वालों को दूसरी जगह आधार कार्ड बनवाने की सलाह दे दी जाती है। रामपुर हरिगिरी निवासी वशिष्ठ पांडे ने बताया कि मुंगराबाद शाहपुर नगर में दोनों जनसेवा केंद्रों पर आधार कार्ड बनवाने के लिए गया, लेकिन वहां फॉर्म के लिए चार सौ रुपये की मांग की गई। फिलहाल जनसेवा केंद्र जहां आधार कार्ड बनने के लिए अवैध वसूली करने में जुटे हैं, वहीं सोशल डिस्टेंसिंग की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं। बावजूद इसके स्थानीय पुलिस प्रशासन के साथ ही तहसील प्रशासन भी मौन है। इस बाबत जानकारी हेतु जब उप जिलाधिकारी मछली शहर अंजनी कुमार सिंह ने संपर्क करने का प्रयास किया गया तो उनका यूजीसी मोबाइल फोन कवरेज क्षेत्र से बताया, जिससे उनसे संपर्क नहीं हो सका। लोगों ने जिलाधिकारी दिनेश कुमार सिंह का ध्यान आकृष्ट कर त्वरित कार्रवाई करने की मांग की। तो यहाँ पे देखेंगे एक आधार कार्ड अपडेट करने को लेकर 300 से 400 रुपये कुछ ऐसे वीएलई हैं जो वसूल रहे हैं और ये सरासर गलत है। आप लोग ऐसा मत कीजिए, नहीं तो आप लोगों की वजह से सभी Aadhaar ucl अपडेट सेंटर को बंद कर दिया जाएगा। ईमानदारी से आप लोग काम कीजिए और लंबे समय तक टिके रहिए आधार यूसीएल के साथ। इस वीडियो के माध्यम से मैं पूछूंगा सवाल कि क्या आपके भी गांव में अगल बगल कोई भी ऐसा वीएलई जो आधार यूसीएल केंद्र खोला है और पैसे की अवैध वसूली कर रहा है, तो आप लोग कमेंट के माध्यम से बता सकते हैं। जानकारी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही साथ इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। सो थैंक्स, जय हिंद, वंदे मातरम।